Direct with Dinesh में आज मैं हूं आपके साथ शब्द चौधरी और हमारे साथ मौजूद हैं सिमरजीत बैंस। उनसे हमारी बातचीत जारी है। और सिमरजीत बैंस साहब, यहाँ पर सरबत खालसा 8 दिसंबर को हो रहा है फिर से, और पहले 10 नवंबर को था, फिर उसको कैंसिल किया गया, अब 8 दिसंबर की तैयारियां चल रही हैं। आप सरबत खालसा की ज़रूरत कितनी देखते हैं मौजूदा समय में?
तो सरबत खालसा पहले जब गुरु ग्रंथ साहब का बरगाड़ी में बहुत बड़ा निरादर हुआ तो तब उसके बाद में सरबत खालसा हुआ।
हम्म।
तो सरबत खालसा में कई इश्यूओं पे बातचीत की। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, भारतीय संविधान के अनुसार हिंदुस्तान के हर नागरिक को आप अपनी बात पीसफुल तरीके के साथ कहने का राइट हमने संविधान से मिला हमको। तो अगर वो लोग अपनी बात सरबत खालसा के रूप में लोगों के साथ शेयर करना चाहते हैं, पिछली बार जब सरबत खालसा का उन्होंने ऐलान किया तो पुलिस ने मेरा ख्याल है कि कोई 2000 के करीब उनके जो लीडर्स थे, सरबत खालसा ऑर्गेनाइजर्स हैं, उनके मेंबर्स थे, उनको अरेस्ट कर लिया। तो ये डेमोक्रेटिक तो नहीं है, ये तो लठतंत्र है।
हम्म।
किसी को अपनी अन्ना जी ने दिल्ली में अपनी बात जन आंदोलन लोकपाल पे जो जन आंदोलन हुआ जिसने हिंदुस्तान में क्रांति के बीज बीज दिए, तो उन्होंने अपनी बात बोली है ना, तो इनको अपनी बात बोलने दो। अगर वहाँ पे कोई ऐसी बात करेंगे वो जो देश के संविधान के खिलाफ होगी तो उसके खिलाफ कार्रवाई है। तो पहले थोड़ी हम किसी को रोक सकते हैं। तो ये मैं तो बोलता हूँ कि सरबत खालसा होने जाना चाहिए, इनको रोकना ही नहीं चाहिए गवर्नमेंट को, बिल्कुल गलत बात है इनकी।
जी। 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 अच्छा, इलेक्शन का टाइम है, एक बहुत अहम मुद्दा है एस वाई का मुद्दा, सतलुज यमुना लिंक नहर का मुद्दा। इस पर क्या स्टैंड रखते हैं केजरीवाल? ये सवाल आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी पूछा गया था, अब हम पूछ रहे हैं आपसे कि क्या स्टैंड रखते हैं केजरीवाल?
16 तारीख को सेशन हुआ ना स्पेशल रिवर वाटर के ऊपर और एस वाई एल इशू के ऊपर, तो कांग्रेस वाले तो पहले ही रिजाइन करके भाग गए।
जी। हम्म हम्म। जी।
तो मैं स्पीकर जी को स्पेशल उसी दिन रात को उनके घर पे जाके चिट्ठी लिख के दे के आया कि आप तत्कालीन इमरजेंसी सेशन बुलाओ, लोगों को पता लगना चाहिए कि सच्चाई क्या है।
जी। जी।
और हम कर्नाटका की असम्बली जैसे उन्होंने कावेरी जल विवाद के ऊपर कितना हिस्टोरिकल फैसला स्टेट के लिए स्टेट के लिए लिया, असम्बली एकदम यूनाइट होके फैसला, हम क्यों नहीं Punjab के लिए यूनाइट होके फैसला लेंगे?
जी।
भाग गए, रिजाइन दिया।
बैंस साहब, ये तो आपका स्टैंड है, लेकिन जिस पार्टी से आपने गठबंधन किया है अरविंद केजरीवाल, उनका क्या स्टैंड है?
और
विरोधी लगातार यही आ, कहते आए हैं कि उनका कोई स्टैंड स्पष्ट नहीं है।
ब्रदर, उनके मेरी बात सुनो, जहां पे इंदिरा गांधी जी ने कैप्टन अमरिंदर सिंह के साथ मिलके कपूरी में एसवाईएल नहर की शुरुआत की, फावड़ा लिया चांदी का और सोने की ली तकारी, तो वहीं पे आम आदमी पार्टी ने कपूरी का मोर्चा लगा के वहां पे धरना दिया, मेरा ख्याल हफ्ता दस दिन के।
हम्म हम्म जी।
तो केजरीवाल जी की सहमति के बिना तो पार्टी के लीडर नहीं ना कर सकते।
जी।
अगर केजरीवाल जी ने आदेश दिया होगा तो तभी वहां पे वो धरना लगा।
हम्म बैंस साहब, इसी से जुड़ा एक और सवाल है।
तो इसके अलावा और क्लैरिटी क्या चाहिए? संजय भाई से उन्होंने एक सवाल किया प्रेस में, प्रेस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि आप एसवाईएल के इशू पे के ऊपर और जो Punjab का पानी दूसरी स्टेटों को जा रहा है उसकी कीमत वसूलने के लिए, तो उन्होंने स्पष्ट कर दिया वहां पे कि हम एसवाईएल इशू के ऊपर Punjab के साथ आम आदमी पार्टी बिल्कुल चट्टान की तरह खड़ी है और जितने स्टेट को पानी Punjab का फ्री में जा रहा है तो हम उसकी कीमत वसूल करने के लिए हमारी गवर्नमेंट बनेगी तो हम वो कीमत वसूल करेंगे।
हम्म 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 हम्म
अब आप लोग क्या चाहते हो और उनसे क्या बुलवाना चाहते हो?
हम्म नहीं नहीं बैंस साहब, बैंस साहब बात सुनिए, एक एक मेरी बात सुनिए,
तो भाई वो बिल्कुल साफ, मेरी मेरी चौधरी साहब सुनो बात, मेरी मेरी बात सुनो, साफ और स्पष्ट है।
एक छोटी सी बात बैंस साहब, जिस तरीके से पार्टी जो है आम आदमी पार्टी हर तरीके से बिल्कुल क्लैरिटी के साथ एक वीडियो संदेश जारी करती है या फिर स्पष्टता के साथ अपनी बात रखती है, इस मुद्दे पर कोई बात सामने नहीं आई, कोई वीडियो संदेश सामने नहीं आया।
मेरे को मेरी स्टेट का पानी सबसे उत्तम है, सबसे प्यारा है, मेरे को Punjab का पानी प्यारा है मेरे को। तो प्रेस कॉन्फ्रेंस में वीडियो संदेश के कोई हटके तो नहीं बात हुई सारे, मेरा ख्याल वो वहां पे जो वहां पे जो आपके सीनियर रिपोर्टर्स हैं वो मौजूद थे।
नहीं नहीं, केजरीवाल साहब की बात हो रही है। हम्म जी
तो आपके रिपोर्टर जब केजरीवाल साहब जाते हैं, अब Punjab में उनकी रैलियां चल रही हैं, तो आप उनसे सवाल करो, आपको स्पष्टता नजर आ जाएगी, टोटल क्लियरेंस मिल जाएगा।
हम्म हम्म जी बिल्कुल
तो भाई मैं फिर ये बात बोलता हूं कि अगर आप बोलो कि Punjab के लोगों को कोई कोयला फ्री में देता नहीं देता, राजस्थान वाले मार्बल फ्री में देते हैं, कभी नहीं देते, तो ये Himachal वाले, मध्य प्रदेश वाले सागवान की लकड़ हमको कभी मुफ्त में देते हैं?
ठीक है। हम्म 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 हम्म
तो नहीं देते। तो हम अपना पानी फ्री में क्यों दें?
जी।
हम लड़ेंगे नहीं किसी से, लेकिन अपने जा रहे मुफ्त में पानी का पैसा जरूर वसूल करेंगे।
हम्म हम्म जी।
ये हमारी कोई मांग नहीं, ये हमारा राइट है।
जी बैंस साहब, यहाँ पर ये खबरें हैं कि आ, सरदार सुखबीर सिंह बादल जो डिप्टी सीएम है उनके साथ आपकी तनातनी रहती है, ये कहा जाता है, ऐसी चर्चाएं हैं कि वो आपका नाम भी सुनना पसंद नहीं करते, आखिर ऐसा क्या मामला है?
उनका स्टेटमेंट आया जब वो जलालाबाद से भगवंत मान जी गए तो उनका दूसरे तीसरे दिन र्यूमर्स आने शुरू हो गए कि सुखबीर बादल दो हलकों से चुनाव लड़ेंगे।
हम्म
तो मैंने उनको प्रेस के जरिए एक मैसेज भेजा कि अगर आप आतमनगर हलके से मेरे साथ इलेक्शन लड़ो ना, तो मैं मीडिएटर बनाऊंगा मीडिया को, अष्टाम स्टैम्प पेपर पे साइन करके मीडिया के लोगों को दे दूंगा कि अगर मैं इलेक्शन हार गया तो मैं सारी जिंदगी इलेक्शन नहीं लड़ूंगा, लोगों का सेवादार जरूर रहूंगा, सेवा करूंगा, लेकिन इलेक्शन नहीं लड़ूंगा।
हम्म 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 जी जी जी।
सुखबीर बादल आतमनगर में आके इलेक्शन लड़े।
बैंस साहब, यहाँ पर इलेक्शंस के लिए बहुत ही कम समय बचा है, आप जानते हैं, तो नंबर वन पार्टी आप किसे मानते हैं और मेन मुकाबला किसके बीच मानते हैं, और बैंस ब्रदर्स यहाँ पर अपने आप को कहाँ देखते हैं?
जी जी। तो ब्रदर ये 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 मैं मैं आपको बता रहा हूँ, हंड्रेड प्लस आम आदमी पार्टी और लोक इंसाफ पार्टी एक गोल्डन हिस्ट्री लोगों ने लिखनी है।
हम्म जी।
तो ये लोग अब बंटवारा करेंगे, किसको दो आती हैं और किसको तीन आती हैं, लेकिन ये स्कूटर पार्टियां रहेंगी अब।
जी चलिए बैंस साहब, यहाँ पर एक अहम सवाल अब ये भी है कि आप इमेज फाइटर हैं, आप जनता के मुद्दों के लिए लड़ते हैं, आप ग्राउंड पर काम करते हुए दिखते हैं, तो ये स्पिरिट कहाँ से आती है आप में?
तो ब्रदर जैसे बच्चा स्कूल में कोई पोजीशन पे आता है ना, तो उसके पेरेंट्स उसको शाबाश देते हैं, टीचर्स उसको बूस्ट करते हैं, तो उसके मन में आता कि इस बार मैं क्लास में फर्स्ट आऊँ तो अगली बारी मैं डिस्ट्रिक्ट में फर्स्ट आऊँगा।
हम्म
तो मेरे पास लोगों की दुआएं हैं, लोग मेरे को दुआएं देते हैं, मेरे पास कुछ नहीं है। जो लोगों की दुआएं हैं मेरे पास सबसे बड़ा टॉनिक है। तो जब लोग मेरे को दुआएं देते हैं ना कि तू मंत्री बन जा, तू मुख्यमंत्री बन जा, तो मैं बोलता हूं कि मेरे को ऐसी दुआ मत दो। अगर भगवान से कोई दुआ मांगनी है तो ये मांगो कि बैंस बेईमान ना हो जाए, ये ईमानदारी के साथ हमारा वॉचमैन बन के रहे स्टेट के लोगों का।
जी।
तो ये सबसे बड़ी मेरे पास लोगों की दुआएं के दुआएं और बेस्ट विशेष हैं, जो उनके आशीर्वाद हैं, वही आशीष है मेरे पास।
तो Direct with Dinesh में सिमरजीत बैंस आज आप हमारे साथ जुड़े, आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
ਥੈਂਕ ਯੂ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਸਾਰੇ ਹੀ, ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਬੋਲਦਾ ਐਂਡ 'ਚ ਆ ਕੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗਹਿਰਾਈਆਂ 'ਚੋਂ, Punjab ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ, ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ 'ਚ ਵਸਦੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦਾ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗਹਿਰਾਈਆਂ 'ਚੋਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਅਸੀਸਾਂ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਲੋਕ ਇਨਸਾਫ ਪਾਰਟੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਦੇ ਸਮਰੱਥ ਹੈ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।